तो अब एक नई दुनिया बनाऊँगा।
Bobby Deol ने Ashram Web Series में बाबा निराला का किरदार निभाकर खूब वाहवाही लूटी है। दर्शकों ने उनके किरदार को बेहद पसंद किया है। हाल ही में इस Web Series का तीसरा पार्ट भी रिलीज हुआ है और उसे भी अच्छा खासा रिस्पांस मिल रहा है। इस Web Series में किसी से मिलते वक्त जपनाम कहा जाता है और ये जपनाम भी काफ़ी प्रसिद्ध हुआ है। एक वक्त ऐसा था कि जब Bobby Deol आश्रम के किरदार में इतना रच गए थे कि उन्हें थोड़ी परेशानी भी होने लगी थी। दरअसल इसमें जपनाम शब्द का इतना इस्तेमाल कर लिया गया था कि जब भी वह किसी से मिलते थे तो हेलो, हाय या नमस्ते की जगह जपनाम कहते थे। बॉबी के मुताबिक जपनाम उनकी जुबान पर चढ़ गया था, जिसकी वजह से हर मिलने वाले को मैं जपनाम ही कहता था। इसे लेकर मुझे कई लोगों ने टोका और फिर मैंने इस पर ध्यान देना शुरू किया। इसके अलावा बाबा निराला के किरदार से और कोई परेशानी नहीं हुई थी और ना ही किसी चीज़ की आदत लगी थी। बता दें, Ashram Web Series के चौथे पार्ट की भी घोषणा कर दी गई है। ये अगले साल रिलीज होगा, जिसका फैंस काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, क्या आप भी आश्रम सीजन फोर का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में यस और नो लिखकर ज़रूर बताएं और ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।